कि देवराज ब्रहमन चोरी करनेके बार भी भागवान शंकर के धाम गया है उसका एक कारण था की देवराज ब्रहमन की माता एक लूटा जल शिव को समर्पित कर दो इस प्रिकाए कितना जल जम के बुलिये जरा गए पर आप जल आप सब को कहूंगा कि शिम मंदिर में प्रती दिन एक लोटा पाणी एक लोटा जलजल अवश्च अवश्च चला सब्सक्राइब कि एक लोटा पानी बगवान को अवश्च क्या होता है तीन दोस्ट समाफ तो होते हैं एक लोटा पानी शिवजी को को चड़ाने से 3 दोष पहला पित्रदोष दोसरा वास्तु-दोष और तीसरा कालस्प्रफ-दोष जब घर में से जल ले तर जाते हैं तो हमारे घर का पानी जब जाता है तो घर का जो वास्तु के अंदर होता है वो रसोई घर तो उससे वास्तुदोह्ष समाखमा दूसे नमबर पठे पित्र दोष है घरका होता है परण दाiovहुता है वो पित्रों का स्थान पे उस्ची पित्रों की स्कत्र को आंव जो जलनिया भाए कि उसमें सी अगर भाद भाग्वान शिवकार नीजळाया जाया तो dire पित्रों का देवता आर्यमा भगवान शंकर के कहने पर चलता है इसलिए वह भात जब शिव को प्राप्त होता है तो आर्यमा संतुष को कर पित्रों को भी फ़ल प्रदान करें अग्या पीसरे नंबर है सी 50 से सफिव का अगवान शंकर को एक लोटा पाणी अगा चड़ा रहे हो है जैसे ळालतर अगया अगर मिश्चा थे रखर अगर्व में बच्चा है और वह शिव जी पर अगर एक लोटा पानी जैसे शंकर जी पर जल चड़ाया थाली में सारे भगवान को नेला लिया गणे जी देवी जी शंकर जी तारी में रखका इसनान करा कर वो शंकर कजड़ा हुआ जाल जो चड़ा इसलिए शुमहापुरान की खठकरती है के सारी बैवताओं Baba you और उस पात्र का जल शिव जी को समर्पित करा हुआ जल तुलसी जी में नहीं डालना तुमारे घर में जो पोधा हुआ जो पोधा हुआ आप उसको उसमें समर्पित करा हुआ जैसे बेल पत्री चड़ाने के बाद जल चड़ाना या जल चड़ातर बेल पत्र चड़ाना एक पत्र है बड़ा सुन्दर है छोटा सभाव प्रिश्ण श्चाय आप सब के हित्ता दूद करणक शाल आप अरुना जी अगरवाल जय पुटे जना ना जी अगरवाल जयपुर- जयपुर कश्चछा दूद के वल श्विलिंग के चड़ाना चाहिये चाहिए या पूरे शिवपरिवार में चाहिए प्रिश्ण अच्छा है और श्व महापुराण की कथा रुद्राक्च उस्व चल रहा है तो आप उसको समझें दूद केवल श्विलिंग पे चड़ाना चाहिए या जो श्विलिंग के आसपास में सभी परिवार विराजवान होता है उस पे भी चड़ाना चाहिए अगर लिंग पुराण आप उठा कर देखेंगे तो लिंग पुराण में एक बड़ा सुंदर संबाद आता है जिसमें पीले कलर के श्विलिंग का बंना रहा है सफेद लाल पीला और काल यह यह श्विलिंग आपको प्ले बंनी करा है ब्रहम्मन सफेद मट्टी का श्विलिंग बनाता है वैश्यश्यव् पीली मट्टी का शिवलिंग का निर्मान करते, छुद्र काली मट्टी का शिवलिंग का निर्मान करते, का जो काली मिट Receable करने है कि ये जो वर्णन कि source कि अन्तर्गत्थ कि अनतरगत्थ एक पीले शवेलिंग का बन्न आता है कि पीला जो श्रीफी तो महादेव कि शिवलींग पर समर्पित करते हो तो श्यू महापुरान की कथा करती है लिंग पुरान कथा करती है नर्वदा पुरान इसकंद पुरान पद्व पुरान अगनी पुरान सारी पुराने वर्णन करती है वरहा पुरान ग्रमभैता पुरान की जितनी पुराने प्राइब तो प्रिष्ण कराए जना जी अगरवाल जी ने जैपुर रजस्थान से हैं उन्दर परश्ण कराए और ये आपको ज्याक होना चाहिए कि शंकर वदावान पर चड़ाया गया थोड़ा सवी दूद जल जो हम भगवान शिव को समर्पित कर रहा हैं वो केवल शिव के लिए नहीं रहता था केवल भगवान संकर के लिए नहीं आई वो स्वयम 33 कवटी देवताओं को समर्पित हो जाए था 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 अलग से देने की जिरुवत नहीं हो महाराज़ा एक लोटा पांता है बेल पत्री आप शिवलिंग पर पेले चड़ा रहे हैं उसके बाद जल चड़ा रहे हैं दूसरा जल चड़ाने के बाद बेल पत्र चड़ा रहे हैं ये दो अलग अलग करम हैं शंकर भगवान की पूज़ा आप समझ लीजिए गजरा ये प्रसंग कभी नहीं आया आ जाया है तो उसको समझ रहे पहले बेल पत्र उसके बाद में जल जो चड़ाया जाता है ये रोग मुक्ती के लिए रहे हैं रोग के निवा रहे हैं रोग मुक्ती के जिसे कोरोना महामारी के अंतरगर अपन सब ने इस्मरण किया ऑनलाइन श्यूमा पुराण में कि एक बंडन किया था कि अगर जादा स्वास्त गरबड हो रहा है तो एक लोटा दूद था और एक लोटा पानी बेल पत्र रग कर फ इस समय पर बंडन किया था आप लोगों ने कई लोगों ने किया और उसका लाग आपको मिला उसी तरह आप श्यूमंदर में जाकर दर्शन करेंगे तो दो चीज़िए अपने को दर्शन करने को मिलेगी एक भक्त आता है शंकर जी के मंदर में अलोग भाव से पोश्ते हैं फहला अगर बेलपतर चड़ाया है और उसके बाद अगर शंकरभगवान पे जल चड़ा रहे हो तो ये रोग मुक्ति के लिए होता है जैसे बड़े रोग किसी को हो जाए रोग किसी को घेर ले तो वो बेलपत्री चड़ाने के बाद फिर जल चड़ाएगा तो उसको लोग आगे नहीं पढ़िए आगे नहीं पढ़िए रोगों को थामने के लिए बेल पत्री पहले फिर जल जाए और जब कुछ कारे के लिए आप सिद्धता के लिए आप अच्छे कारे के लिए आप शंकर की अराधना कर रहे होगो तो आप जल जड़ा कर फिर बेल पत्री चल जाए उसका राव मात अनद्री आपने जल चड़ाया उसकी बत बेल पत्र चड़ाया बस एक बात का समर्ण आपको होना चाहिए शुमाह पुराण का कि जब भी भी आप भगवान शंकर को बेल पत्र चड़ाते हैं बेल पत्र समर्पित करते हैं प्रयास करा करें कि यह बेल पत्र को जब भी आप समर्पित करें प्रयास करें कि बीच की जो पत्ती होती है बेल पत्र की मद्य की जो पत्ती होती है उसको अंगुष्ट से पकड़ जाए उसके बाद में आप फिर बेलपत्री को शिव पर समर्पित करें प्रयास करें बेलपत्र जो अमभगवान शंकर को समर्पित गरते हैं उसका मद्य जो भाग होता है जो तीन देवताओं का मद्य जो भाग होता है उसको पकड़कर बेलपत्री को शिव को समर्पित पूर्वकी कताओं में ये भी बढ़न किया है कि बेल पत्री की डंडी का मुख का होना चाहिए पूर्वकी कताओं में ये भी बताया गया है कि बेल पत्री की दोनों तीनों डंडीयों के बीच में तीनों पत्तियों के बीच में जो खाली जगा होती है, डंडी होती है, उसका क्या महत्र है, ये पूर्व की कथा में पहले बता चुछे, पर आज जो करम चल रहा है कथा का उसमें अपन जो समझ रहे हैं, वो ये होना चाहिए, कि आप किस कामना से जल चड़ा रहे हैं, आपक कोई विशेश कारे हैं आपका, जो आपको भगवान संकर से जाकर कहना है, कोई विशेश कारे हैं, जैसे ब्रह्म लोक में ब्रह्मा हैं, बेकुंत में भगवान विश्णु हैं, पर संसार सागर में, ब्रह्मान में, मरत्यू लोक में अगर कोई देव हैं, तो वो देव कोई दूसरा नहीं कोई दूसरा नहीं को भगवान दया करना में तेरे परो से हूँ भूलनात दया करना में तेरे परो से हूँ